मोहम्मद बिन तुगलक, वो जिसे इतिहास ने एक सन की बादशाह कहा। तुगलक की सनक के इतने किस्से हैं कि यदि आदमी सुनाने बैठे तो कई कई वॉल्यूम में किताबें छपकर तैयार हो जाएंगी। तुगलक के जीवन की कोई उपलब्धि रही हो या ना रही हो, लेकिन हाँ एक उपलब्धि जरूर है। हम भारतीयों ने अपने एक मुहावरे का नामकरण ही तुगलक के नाम पर कर दिया। मुहावरा आपको भी शायद पता ही हो। मुहावरा है तुगलकी फरमान। अर्थ है कोई ऐसी बेढंगी और बेसिर पैर वाली बात जिसे मानना है तो बस मानना है, इफ और बट जैसा कोई भी स्थिति नहीं है। Punjab में भी ऐसा ही हुआ है। वहां किसानों की एक पंचायत हुई है जिसमें एक तुगलकी फरमान सुनाया गया, जिसके बाद शायद ही कोई इफ और बट वाली माथापच्ची कर पाए। असल में हुआ यह है कि किसानों के समर्थन में भीड़ जुटाने के लिए बठिंडा के गांव VIRK KHURD में एक पंचायत हुई, जिसमें कहा गया कि गांव के हर परिवार का एक एक व्यक्ति तुरंत Delhi Border पहुंचे, अन्यथा परिवार पर 1500 रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। एक बार फिर बता देता हूं, 1500 रुपए का जुर्माना। वहीं यदि व्यक्ति जुर्माना नहीं अदा करता है तो गांव से हुक्का पानी बंद। सुनने में तो ये भी आ रहा है कि Punjab की अन्य पंचायतों को ये फरमान इतना अच्छा लगा कि उन्होंने भी एक दूसरे से कह दिया कि भाई चलो अपन सब भी ऐसा ही करते हैं। चूंकि दिल्ली से सटी सीमाओं पर भारी पुलिस बल तैनात है और ठीक-ठाक एक्शन भी लिया जा रहा है, जिस कारण किसान धरना छोड़ रहे हैं। एक तरफ ये बात है, दूसरी तरफ पंचायत के हुक्का गुड़गुड़ाते नेताओं या ये कहें कि बुजुर्गों की बात है, जिन्होंने पुलिसिया एक्शन को महज अफवाह बताया है। अब <clears throat> चूंकि धरना स्थल पर भीड़ बढ़ाने के लिए पंचायतों ने कमर कसी है, जो गुरुद्वारों का भरपूर सहयोग मिल रहा है। अब इसमें गुरुद्वारों का भी सहयोग आ रहा है। गुरुद्वारों से अनाउंसमेंट हो रहा है कि मोर्चा अभी भी है। गांव के किसान तत्काल प्रभाव में दिल्ली पहुंचे और किसी तरह की अफवाह पर अपने कान ना दें। फरमान ये भी है कि जो भी गांव से निकलकर आंदोलन के लिए दिल्ली आएगा उसे वहां कम से कम 7 दिन बिताने होंगे। अच्छी बात यह है कि यदि किसी गांव वाले के वाहन को नुकसान होता है तो नुकसान की पूरी जिम्मेदारी गांव उठाएगा। गाड़ी घोड़े के मुआवजे तक तो फिर भी ठीक है और सारी बातें भी अपनी जगह हैं, मगर जो बात न केवल आहत करती है बल्कि आश्चर्य में डालती है वो ये है कि यदि कोई किसान धरने के लिए दिल्ली नहीं गया तो उस पर 1500 रुपए का जुर्माना लगेगा। मतलब इतने इंपॉर्टेंट मैटर पर सिर्फ 1500 रुपए नहीं, मतलब इस महंगाई के दौर में अगर दो चार दोस्त छोले भटूरे खाने और लस्सी पीने किसी अच्छे रेस्टोरेंट में चले जाएं तो इससे दुगने का तो बिल आ जाएगा। आज के समय में होता ही क्या है 1500 रुपया। बाकी देखा जाए तो इस तुगलकी फरमान से पंचायत के चचा और ताऊओं ने न केवल अपना ही परिहास किया है। कैसे? तो बड़ा सिंपल लॉजिक है। मान लीजिए किसी का दिल्ली जाने का मूड ना हो और वो कह दे कि उसे खट्टी डकार के साथ दस्त लग गए और बदले में 1500 दे दे, तो किसान आंदोलन की इससे बड़ी तौहीन शायद ही कोई होगी। बाकी <clears throat> पंचायत के फरमान में एक क्लॉज वो हुक्का पानी बंद करने वाला है, तो हाँ ये थोड़ा सीरियस मैटर है।
किसी के घर दूध फट जाए और उसे चाय की भयंकर तलब लगे तो वो गरीब किसी से ना तो एक प्याली दूध ही मांग सकता है और ना ही कोई उसे देगा। उस पर बात हो सकती है। इस मैटर पर भले ही संवाद की गुंजाइश हो, लेकिन अब भी वो पंद्रह सौ रुपए वाली बात हमारे गले के नीचे नहीं उतर रही। बात एकदम सीधी और शीशे की तरह साफ है। इतने बड़े, मतलब बहुत बड़े और तारीखी आंदोलन के लिए Punjab के किसानों की कीमत सिर्फ पंद्रह सौ रुपए है, तो ये वाकई बहुत शर्मनाक है। ये इतनी और इस हद तक शर्मनाक है कि बठिंडा के गांव के बड़े बुजुर्गों को न केवल इस पूरे मैटर पर पुनर्विचार करना चाहिए, बल्कि वहां पंचायत को फिर से इसके लिए एक पंचायत करनी चाहिए और जुर्माने वाला अमाउंट बढ़ाकर एक ऐसा रकम करनी चाहिए जो सुनने के साथ बताने में भी अच्छी लगे। धन्यवाद।